नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूटिव चैनल इंग्लीज का फंदा में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आम बोलचाल में यूज होने वाले ऐसे 30 इंग्लीज सेंटेंस के बारे में सीखेंगे जो आपकी स्पोकन इंग्लीज को शांदार बना इस इंग्लीज में कहेंगे I am going to marry I am going to marry या फिर इसे ये भी कह सकते हैं I am getting married I am getting married या फिर ये भी कह सकते हैं I am going to get married I am going to get married अगला सेंटेंस है प्यारे दोस्तों उसकी पत्नी बड़ी जगडालू है इसे कहेंगे His wife is very qualsam his wife is very qualsam qualsam होती है जगडालू अगला सेंटेंस है मुझे आज उससे मिलना है इसे कहेंगे I am to meet him today I am to meet him today अगला सेंटेंस है मुझे आज match देखना था इसे इंग्लीज में कहेंगे I was to watch the match today I was to watch the match today अगला सेंटेंस है कहीं ना कहीं वो तुम्हारे बारे में सोचता है इसे इंग्लीज में कहेंगे Somehow he thinks about you अगला सेंटेंस है उसे आज जल्दी जाना है इसे कहेंगे He is to go early today अगला सेंटेंस है मुझे पता है जो भी तु कर रहा है वो गलत है इसे कहेंगे I know whatever you are doing is wrong अगला सेंटेंस है उन्हे कल हर हाल में शादी में जाना था इसे कहेंगे They were to attend the marriage yesterday at any cost अगला सेंटेंस है मुझे सुबह सबजी खरीदनी थी इसे कहेंगे I was to buy vegetables in the morning अगला सेंटेंस है तुम्हें आने से पहले मुझे कोल करनी थी इसे कहेंगे You were to call me before coming अगला सेंटेंस है अपनी मम्मी को जरूर बताना इसे कहेंगे Do let your mom know अगला सेंटेंस है मुझे अभी के अभी चाय पीनी है इसे कहेंगे I am to take tea right now अगला सेंटेंस है मुझे अभी के अभी नहाना है इसे कहेंगे I am to take bath right now अगला सेंटेंस है ये तुम्हारा अब तक का सबसे शांदार विचार है इसे कहेंगे This is the most brilliant idea you have ever had अगला सेंटेंस है ये सवाल मुझे तुम से पूछना है इसे कहेंगे I am to ask you this question अगला सेंटेंस है मैं उससे बात नहीं करना चाहता लेकिन करनी पड़ती है इसे कहेंगे I don't want to talk to him but I have to talk I don't want to talk to him but I have to talk अगला सेंटेंस है मैं सोचता हूँ कि तुम वहां थे तुम सबसे मिले होंगे इसे कहेंगे I think as you are there you must have met everyone I think as you are there you must have met everyone अगला सेंटेंस है तुम्हें आज ही ये काम पूरा करना है इसे कहेंगे अगला सेंटेंस है मुझे उसको पैसे उधार देने पड़े इसे कहेंगे I had to lend him money I had to lend him money अगला सेंटेंस है क्या बिजली गिरी है इसे कहेंगे has lightning struck अगला सेंटेंस है इसके पीछे क्या कारण है पता करो इसे कहेंगे find out the reason behind it find out the reason behind it अगला सेंटेंस है क्या आपको उसके साथ रहना पड़ता है इसे कहेंगे have you to live with him have you to live with him अगला सेंटेंस है तुम्हें कौन सा गाना सबसे ज़्यादा पसंद है इसे कहेंगे which song do you like the most अगला सेंटेंस है दोस्तों मुझे ये घर छोड़ना है इसे कहेंगे I am to live this house अगला सेंटेंस है तुम्हें मेरा साथ छोड़ना ही था इसे कहेंगे you were to live my company अगला सेंटेंस है मेरे पास समय ही समय है इसे कहेंगे I have plenty of time या फिर ये कह सकते है I have got plenty of time अगला सेंटेंस है तुम्हें क्या खाय जा रहा है इसे कहेंगे what's eating you what's eating you अगला सेंटेंस है दोस्तों तुम आग में घी क्यों डाल रहे हो इसे कहेंगे why are you adding fuel to the fire अगला सेंटेंस है क्या तुम्हें नया मोबाइल खरीदना है इसे कहेंगे आज के लिए इतना ही प्यारे दोस्तों बहुत जल मिलते हैं नई वीडियो में नए सेंटेंस के साथ उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना अगर आप हमारे चैनल पे हैं बिलकुन नई तो मारे चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए नख्याल लगिए सुरुक्षित रहिए जै हिंद जै भारत